विज्ञान भाग एक कक्षा छः प्रश्न और उत्तर करेंगे तन्तु से वस्त्र तक। तो तंतु क्या होता है? तो तंतु धागों की एक पतली लड़ी और पतली लकड़ियों से मिलकर बनी होती है, जिसे हम तंतु कहते हैं। जिसे हम क्या बोलते हैं? तंतु कहते हैं। यहाँ पर धागा कैसे बनाया जाता है इसको दिखाया गया है। यहाँ देखिए कपास का पौधा है, रुई से धागा कैसे तैयार किया जाता है। यहाँ तकली है, पहले के ज़माना में इससे काटा जाता था सूत चरखा से। अब यहाँ चटाई बनाया गया, आप देखते होइएगा, आप फोल्डिंग पर सोते हैं। और अब लकड़ी के ये क्या है, हाथ कड़ा है जिससे कपड़ा बनाया जाता है। अब हम प्रश्न और उत्तर की ओर चलेंगे। तो पहला प्रश्न है, प्रश्न उत्तर की ओर चलेंगे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित तंतुओं को प्राकृतिक तथा मानव निर्मित में विभक्त करना है, मतलब बांटना है। तो देखिए, ऊन, रुई, रेशम और पटसन, ये तीन जो हैं ये क्या है, प्राकृत हैं। और मानव निर्मित नाइलॉन, पॉलिस्टर, नाइलॉन, पॉलिस्टर, ये दोनों मानव निर्मित हैं। क्या है? मानव निर्मित है। दूसरा है सत्य और असत्य लिखना है। पहला प्रश्न है, तंतुओं से धागा बनता है, एकदम सही बात है। दूसरा है, कताई वस्त्र निर्माण की एक प्रक्रिया है, सत्य है। जूट नारियल का बाहरी आवरण होता है, असत्य है। रुई से बिनौले बीज हटाने की प्रक्रिया को ओटना कहते हैं, एकदम सत्य है। धागों की बुनाई से वस्त्र का एक टुकड़ा बनता है, सही है। रेशम तंतु किसी पादप के तने से प्राप्त होता है, यह असत्य है। और प्लास्टर एक प्राकृतिक तंतु है, असत्य है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है तो सूत और जूट से पादप तंतु प्राप्त किए जाते हैं। दूसरा है, रेशम और ऊन जंतु से मिलने वाले तंतु हैं। ये क्या है? रेशम और ऊन जंतु से मिलने वाले तंतु हैं। अब चौथा है, चौथा का क, वैसे वस्त्र के तंतु जो पौधे व जंतुओं से प्राप्त होते हैं कहलाते हैं प्राकृतिक। जो प्राकृतिक रूप से मिलते हैं उन्हें हम प्राकृतिक करते हैं।
आगे है मानव निर्मित तंतु, पॉलिस्टर, नाइलॉन, एक्रिलिक और है उपयुक्त। तो उपयुक्त सभी में हम इसमें लगाएंगे। आगे प्रश्न की ओर चलते हैं। बिहार में निम्नलिखित जिले में जूट अधिक उगाया जाता है। कटिहार में सही है, सहरसा में भी, यहाँ पर भी सही है और मधेपुरा में। तो हम क्या लगाएंगे? उपयुक्त में सभी। आगे प्रश्न है, रेशों में धागा बनाने की प्रक्रिया कहलाती है कताई। रेशे से धागा जब बनता है तो कटाई होता है उसका। आगे प्रश्न है, धागों से वस्त्र बनाने की विधि बुनाई व बधाई कहलाता है। अब हम लोग प्रश्न और उत्तर की ओर चलेंगे। पांचवा प्रश्न है, रुई तथा जूट पटसन पादप के किन भागों से प्राप्त होता है? तो उत्तर लिखेंगे, उससे पहले हम आपको यहाँ पर एक चित्र दिखाना चाहते हैं। ये देखिए, कपास का पौधा है और ये देखिए कपास इसमें फरा हुआ है, जिसको हम रुई बोलते हैं। रुई कपास के पौधे का फूलों से प्राप्त होता है। जूट पटसन के पौधे के तने से प्राप्त होता है। आप लोग पटसन नहीं समझते होइएगा, पटुआ को ही यहाँ पर पटसन या जूट कहा जाता है, जो हमारे बिहार में भी पाया जाता है। छठा है, नारियल तंतु से बनने वाली दो वस्तुओं के नाम लिखना है। तो नारियल तंतु से बनने वाले दो वस्तु हैं, नारियल का रस्सी, जो आप लोग भी देखते हुएगा, जब क्या होता है बन्हा बांधने के लिए आता है हमारे घर में, और नारियल से पैर पोंछने वाला पैदान, जो कि आपके घर में भी मिलता होगा। सातवां प्रश्न है, तंतुओं से धागा निर्मित करने की प्रक्रिया स्पष्ट कीजिए। उत्तर लिखेंगे, रेशों से धागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। यहाँ पर आप फोटो देखिए, यहाँ पर क्या किया जाता है, काटा जाता है। यहाँ पर पहले रुई लिया जाता है, इसको कटाई किया जाता है और तब बुनाई होता है। तो रेशों से धागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। इस प्रक्रिया से रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हुए ऐसा करने से रेशे आपस में गुथ जाते थे और धागा बन जाते थे। कताई के लिए तकली का उपयोग किया जाता था। इसमें एक दूसरे युक्ति का भी उपयोग कर सकते हैं, जिसे हम चरखा कहते हैं। यहाँ पर देखिए चरखा से है और यहाँ पर कताई हो रहा है, रुई की कताई की जाती है और वो लंबे लंबे बनते जाते हैं। तो आप फोटो के माध्यम से भी इस प्रश्न को समझ सकते हैं। तो आज हम लोग प्रश्नोत्तर की श्रृंखला में तन्तु से वस्त्र तक प्रश्न उत्तर बिहार बोर्ड कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए अति महत्वपूर्ण होगा। धन्यवाद।